Hello students, अभी जो situations हैं COVID-19, पूरा इंडिया तो चपट में ले ली हैं, बहुत खरब situations हैं, यह situations से खुदाई फरोसा हमों को प्रोटेक कर सकें, आप लोग तो सब गधे को सिंगा सन में बठा दिया, धरम का नाम पर गधे सिंगा सन में बठा दिया, अभी मुश्किल सब सारे मुश्किल में हैं, यह तो इनिन का बस का बात नहीं है, खुदा हमें को प्रोटेक्ट कर सकें, तो इस टाइम से गुजरने के लिए मैं एक अगस्त में एक एक जाम होगा, जही है, एडवन सेप्टेमर्ट में, ठीक है, और अक्टोबर करके, so that is, is what need एक जाम्स होगा, so my defense's right strategy can change your fortune, can change your destiny about जही एक जाम्स, ठीक है, जही एक जाम्स में अच्छे स्कोर करने के लिए, मैं एक स्ट्राटेजी दे रहा हूँ, यह स्ट पढ़ा है, जब पढ़ा होगे, six to six, six hour chemistry, six hour, clear part subject six hours, आप स्पेन करोगे, ठीक है, clear, so, और हर एक तो ब्रेक लेना, उस ब्रेक लेने के बाद, mind को refresh करोगे, रिफ्रेस करने के बाद, जब पढ़ा होगे, जब पढ़ा हो ना, वो स्टू होता है, आपका दिमाग में स्टू होगे, पढ़ा होगे, तो पूरा पढ़ा होगे, आपका दिमाग में स्टूर नहीं होगे, हर एक देव घंटा की अदो घंटा का बाद, ब्रेक लेना, mind को refresh करना, ठीक है, 15-20 minutes, जिस पर आपको ज़्यादा इंटरिस्ट है, वो करना, कि किसी का गाना, टीवी पर गाना सु बात कर लिया, ठीक है, क्लियर, लेकिन फ्रेंट को घंपे मत बुलाना, बिल्कुल ही नहीं स्टैन, ठीक है, ऐसा करके, आप mind को refresh करो, फिर पढ़ाई करो, इसके आपका सारे पढ़ाई, दिमाग में स्टो होगा, जो टाइमिंग होगा, टाइमिंग क्या होगा, हर एक सब् इसको पढ़ने के लिए कोशिस करना, जैसे इजी किल चैप्टार्स में, फर्स्ट में आप लिमीट को राखोगे, फिर रखोगे डिफेंसेशन, फिर कंटिनुटी, डिफेंसिलिटी, क्लियर, फिर क्या करोगे, फिर अप्लिकेशन सब डेरिवेटिप्स में, पहले टैंज इसका बाद वेक्टर्स, 3D Geometry, Mathematical Logik, इसका बाद Ratio Identities, Tegonometry का Inverse Tegonometry, Tegonometric Equation, उसको पढ़ लो, उसका बाद Quadratic Equation, Sequences, उसको पढ़ लो, ठीक है, क्लियर, उसका बाद Straight Lines, Circle and Parabola को पढ़ लो, उसका बाद लगता है जिए आप और भी पढ़ सकते हो, जो जो चप्टर म इने छोड़ दिया ना, धीरे-दीरे ओ चप्टर को पढ़ना, ठीक है, So, that means कि उसका बाद आपको State Theory, State Relations को भी पढ़ लेना, ठीक है, Relations Functions, एही से ना, ज्यादा difficult questions नहीं put up करता है, आप इसका questions easily solve कर सकते हो, वो मेरी चैनल पर अवेलेबल है, Young Mind Math Series का वीडियो देखो, वो बहुत कुछ आपको मिल जाएगा, ठीक है, यह सारे जो कम से कम 20 से 22 chapters आपको अच्छा से पढ़ाई करना है, अच्छा से पढ़ाई करने के बाद, definitely you feel comfortable in the subject, ठीक है, क्लियर, आप कुछ पढ़ो और ना पढ़ो, लेकिन मेरे चैनल के जो Young Mind Math Series, Video Lectures है, वो सारे वीडियो ले अच्छा से पढ़ाई करने के बाद, इसको आप देख सकते हो, ठीक है, मुझे जो लगता है, वो पढ़ने के बाद, कोई आपको हटाने ही सकते, इनहींटी का गेर से, definitely you can score every bookmarks in Chief Mathematics, आप clear, आप consider कर सकते हो, you can get 75 marks out of 100, minimum 75, maximum, मैंने 1300 questions discuss किया, clear 1300 questions discuss करने के बाद, मुझे जो लगता है, after practicing 1300 questions, definitely you feel comfortable in the subjects, nobody can stop you, nobody can make you fall in the examinations or any type of questions you can solve without any hesitations, without any difficulty, ठीक है, clear, remember it my dear friends, practice still you perfect and perfect practice makes you perfect, remember it, so lastly what you say, clear, stay safe, stay home, stay safe, keep studying, stay praying, and keep blessed, thank you very much.